देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण एक फरवरी को अंतरिम बजट पेश करने वाली हैं। चुनावी साल होने की वजह से उम्मीद जताई जा रही है कि इसमें बड़े बदलाव नहीं किए जाएँगे। टैक्स दाताओं को इनकम टैक्स में छूट का इंतजार है। सारे उद्योग अपने हित की योजनाओं की उम्मीद वित्त मंत्री से लगाए बैठे हैं। हालाँकि एक टैक्स ऐसा है जिसमें हर बजट में इजाफा होता ही है, उसे हम सिन टैक्स या पाप कर के नाम से जानते हैं। आइए जान लेते हैं कि आखिरकार क्या है ये सिन टैक्स। कुछ ही महीनों में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, उसके बाद नई सरकार का गठन होगा जो कि पूर्ण बजट पेश करेगी। भले ही अंतरिम बजट में कोई बड़े बदलाव नहीं होने वाले हों, लेकिन सिन टैक्स का बढ़ना लगभग तय है। ये टैक्स तंबाकू, शराब और जुआ जैसे उत्पादों पर लगाए जाने वाला एक बड़ा कर है। सरकार की कोशिश रहती है कि इसमें महँगा करके जनता को इसके इस्तेमाल से दूर करने का प्रयास किया जाए। भारत लगातार सिगरेट, शराब और पान मसाले जैसे प्रोडक्ट पर भारी कर बढ़ाता जा रहा है। ये दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल है जहां सबसे ज्यादा सिन टैक्स लगता है। ये टैक्स से दोहरे लाभ होते हैं। पहला, सरकार का रेवेन्यू बढ़ता है, साथ ही सिगरेट, शराब और तंबाकू उत्पादों पर टैक्स बढ़ाने का जनता विरोध भी नहीं करती। दूसरा, तंबाकू प्रोडक्ट और शराब से लोगों के स्वास्थ्य को बचाने में भी मदद मिलती है। सिन टैक्स बढ़ने से इन प्रोडक्ट को बनाने वाली कंपनियों पर भी भार पड़ता है। यही वजह है कि सिन टैक्स को हर सरकार के लिए एक दुधारू गाय के तौर पर देखा जाता है। कोई भी सरकार अपने हर बजट का इस्तेमाल इन उत्पादों पर चोट करने के लिए करती है। ऐसे में तय माना जा रहा है कि वित्त मंत्री इस अंतरिम बजट में भी इन प्रोडक्ट्स पर सिन टैक्स बढ़ाकर कड़ी चोट कर सकती हैं।